Hello hi guys, welcome to Vinayak believers classes. So students, I hope आप सबकी प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी, सब आप पढ़ रहे होंगे। तो चलिए आज मैं आपके लिए एक टॉपिक लेकर आई हूँ, भोज्य समूह food groups की, जिसकी बात करेंगे आज हम, ठीक है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग टाइम आज का टॉपिक food groups. इसमें हम सबसे पहले देखते हैं कि आपके जो भोजन है उसकी आवश्यकता क्यों पड़ती है। देखिए, जब हमें भोजन की आवश्यकता डेली के कार्य कार्यों को करने के लिए और आपके जब हम रेस्ट की स्थिति में होते हैं उस वक्त भी हमारे जो इंटरनल ऑर्गन्स होते हैं उनको भी काम करने के लिए एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है। जैसे कि आपके लीवर है, किडनी है, जब हम रेस्ट कर रहे होते हैं तो ये आ, आपके ये हर वक्त काम करते रहते हैं 24 घंटे, क्योंकि ये रेस्ट नहीं करते। हमारी बॉडी रेस्ट कर रही है लेकिन हमारे इंटरनल ऑर्गन्स रेस्ट नहीं कर रहे होते, वो अपना काम कंटिन्यूसली कर रहे होते हैं, उसके लिए भी उनको एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है। जैसे आपके लीवर है, लंग्स हैं, है ना, इंटेस्टाइन है, किडनी है, ये सब चीज़ें जो है काम करती हैं। तो इनका काम बिना किसी बाध्य के, बिना किसी रुकावट के होता रहे, इसलिए भोजन से हमें जो ऊर्जा प्राप्त होती है तो वही ऊर्जा जो है इसके कार्यकलापों को आ, क्या करती है, कंटिन्यू करती है, कोई भी बाधा नहीं आने देती। सभी पोषक तत्व जो है इसमें मौजूद, भोजन में सभी जो पोषक तत्व मौजूद होते हैं वो उनका जब सेवन करते हैं तो वो आ, हर वो पोषक तत्व की एक अलग से आ, अपनी होती है कि वो कोई हमें वस प्रो कोई हमें देता है आपके एनर्जी, कोई आपके निर्माणात्मक कार्य के लिए होता है। हर एक जो पोषक तत्व है उसका काम वो, वो हमें अलग एक तत्व देता है, पोषक तत्व देता है, जिससे कि हमें आ, काम करने के लिए ऊर्जा भी मिलती है, हमारा शरीर स्वस्थ रहता है, ठीक है। तो आगे बात करें अगर food groups की, तो पोषण की आवश्यकता को ध्यान में रखकर, ठीक है, पोषण की आवश्यकता को ध्यान में रखकर सन 1944 में जो डेली की डाइट टेबल जो है, डेली का डाइट टेबल, उसमें टाइम टू टाइम क्या किया गया, संशोधन किया गया, उसको नया रूप दिया गया समय के साथ, ठीक है। और ये जो चेंजेस थे, संशोधन क्या कब कब हुआ, 1950 में हुआ, ठीक है। उसके अलावा 1958 में, सॉरी 1958 में हुआ, 66 में हुआ, और आपके ये हुआ 81 में, ठीक है, 1981 में। उसके अलावा हुआ ये 89 में, ठीक है, उसके अलावा हुआ 91 में, और फिर हुआ 93 में, ठीक है। कब कब हुआ, 1958, ध्यान रखिएगा, उसके अलावा 66 में, 81 में, 89 में और 91 में एंड 93 में, इन सभी जो है आपके सन में इसका जो संशोधन food groups का पोषण की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए समय समय पर किया गया, ठीक है। उसके अलावा बात करें तो आपके जो भी प्रत्येक भोज्य उपयोगी भोज्य पदार्थ होते हैं उनको आहार में सम्मिलित करने के लिए गाइडलाइन तैयार की गई थी, ठीक है, ताकि जो भी पोषक तत्व हैं जिनकी आवश्यकता ज़्यादा है, आपने सूक्ष्म मात्रिक पोषक तत्व और आपके वृहत मात्रिक जी यानी कि ऐसे पोषक तत्व जिनकी ज़्यादा मात्रा की ज़रूरत होती है बॉडी को, और कुछ ऐसे पोषक तत्व होते हैं जिनकी कम मात्रा की ज़रूरत होती है, सो उनको भी वर्गीकृत किया गया है। तो उनको बॉडी की जो आपकी आहार में सम्मिलित जो आवश्यकता है पोषक तत्वों की, उपयोगी जो पोषक तत्व हैं उनकी आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए गाइडलाइन तैयार की गई। तो चलिए देखते हैं आगे इसमें। चलिए, ये है कृषि विभाग संयुक्त राज्य अमेरिका 1964। इनके 11 आधारभूत भोज्य समूहों में इन्होंने उपयोगी भोज्य पदार्थों को जो है क्लासिफाइड किया, जिसमें हम पढ़ते हैं सबसे पहला आ जाता है दूध व दूध से बने पदार्थ। दूध व दूध से बने पदार्थ की अगर बात करें तो इसमें देखिए दूध व दूध से बने पदार्थों में हमें क्या मिलता है, दूध से हमें क्या मिलता है, दूध वैसे बेसिकली कंप्लीट फूड माना जाता है, इससे हमें मिलता है आपके कैल्शियम मिलता है, फास्फोरस मिलता है, आपके विटामिन मिलता है, विटामिन ए, उसके अलावा ठीक है इससे बने पदार्थ जो होते हैं जैसे आइसक्रीम हो गई, दही हो गई, है ना, तो इनमें क्या मिलता है, वसा और कार्बोहाइड्रेट भी होता है। आइसक्रीम में कार्बोहाइड्रेट होता है, वसा कार्बोहाइड्रेट मिलता है। सो ये जो दूध व दूध से बने पदार्थ होते हैं इनसे हमें ये वाले पोषक तत्व जो है वो प्राप्त होते हैं, ठीक है। इसको एक अलग ग्रुप दिया गया नंबर वन, ठीक है। नंबर टू में आ रहा है आपके मांस, मछली एवं पोल्ट्री, मीन्स कि ये कौन से हैं, नॉन वेज की बात हो रही है। सो इनमें से हमें क्या मिलता है, इससे हमें मिलता है लोह तत्व, फास्फोरस, प्रोटीन, विटामिन बी, ये सब चीज़ें। और रही बात अंडा की, अंडा को अलग से किया गया है, एग को, जिसमें आपके फैट, प्रोटीन, विटामिन, फास्फोरस, लोह तत्व मीन्स आयरन, ये सब चीज़ें मिलती हैं, ठीक है। इन्होंने 11 foodgroups बताए हैं जिसकी बात हम कर रहे हैं, सो आपको ये नाम ध्यान रखने हैं 11 में। और आपके सूखी फलियां, मटर, तेल, ठीक है, ये आ रहा है इसमें। सूखी फलियों में क्या आता है, मटर आ जाता है, इसको आप ऐसे कर लीजिए, ठीक है, मटर आ जाता है। उसके अलावा आ जाता है तेल वाली और बीज वाली, ठीक है, ये तेल वाली भी होती हैं फलियां, मटर आ जाता है और बीज, ठीक है, ये सब चीज़ें इसके अंदर आ जाती हैं। नेक्स्ट चलते हैं फिफ्थ जो इन्होंने बताया गया है वो है आपके सभी प्रकार के अनाज। सभी प्रकार के अनाज में जैसे आटा, बेक किए हुए पदार्थ सब आ जाता है इसके अंदर। खट्टे फल, ठीक है, खट्टे फल, अब जो सभी प्रकार के अनाज है उसमें हमें मिलता क्या है, कार्बोहाइड्रेट मिलता है, सेल्यूलोज मिलता है, आयरन मिलता है, थायमिन, नियासिन, ये सब चीज़ें इसके अंदर पोषक तत्व, ये सब उपयोगी पोषक तत्व है, ठीक है। खट्टे फल, खट्टे फलों में हमें विटामिन सी और विटामिन के मिलता है, विटामिन सी, विटामिन के, जैसे कि आपके संतरा है, आंवला है, अमरूद है, टमाटर है, ठीक है, ये सब चीज़ें। और आपके हरी पत्तेदार एवं पीली सब्जियां आ रही हैं। हरी पत्तेदार और पीली सब्जियों में इसमें आयरन होता है, आपके इसमें कैल्शियम होता है, तो ये चीज़ें ध्यान रखने वाली। आलू, आलू में कार्बोज होता है, एस्कॉर्बिक एसिड होता है। उपस्थित पोषक तत्वों की बात कर रही हूँ मैं इसमें। जड़ वाली और अन्य सब्जियां व फल, जड़ वाली और अन्य सब्जियां फल में जो जड़ वाली सब्जियां होती हैं उसमें कार्बोज, सेल्यूलोज और आपके फल में एस्कॉर्बिक एसिड। तो ये आपको ध्यान रखना है कि फलों में, सब्जियों में कौन सी सब्जी में कौन सा पोषक तत्व होता है, कौन सी सब्जी में या कौन से फल के अंदर कौन सा विटामिन होता है, ठीक है। उसके अलावा तेल, घी, मक्खन और अन्य वसीय पदार्थ जिसमें आवश्यक जो है वसीय अम्ल होते हैं, विटामिन ई होता है, ठीक है। तेल, घी, मक्खन और अन्य फैटी जो आपके पदार्थ होते हैं उसकी बात हो रही है। शक्कर, गुड़ जिसके अंदर कार्बोज, लोह तत्व होता है, ठीक है। गुड़ के अंदर आयरन पाया जाता है, शक्कर कार्बोहाइड्रेट होता है इसके अंदर। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा कि इन्होंने 11 foodgroups में इसको डिवाइड किया है। किसने? कृषि विभाग के संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा 11 आधारभूत भोज्य समूह बताए गए। ये इनके भोज्य समूह हैं और इनमें पाए जाने वाले पोषक तत्व कौन-कौन से होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करें तो आईसीएमआर, आईसीएमआर जिसमें आपके, जिसे आप बोलते हैं Indian Council of Medical Research, ठीक है, वहाँ के जो विशेषज्ञ थे, Indian Council of Medical Research के जो विशेषज्ञ थे, उन्होंने बैलेंस डाइट के लिए क्या किया था, 1993 में 5 आधारभूत भोज्य समूह किए थे, उन्होंने 5 में डिवाइड कर दिया था। संयुक्त राज्य अमेरिका ने 11, ठीक है, आईसीएमआर ने 5। तो आपको ये ध्यान रखना है, पेपर में ये क्वेश्चन आता है कि किसने 5 ग्रुप दिए, किसने 10 दिए, किसने 11 दिए, ठीक है, ये इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। चलिए उसके बाद आप बात करते हैं इसके अंदर, तो इसके अंदर फर्स्ट इन्होंने दिया है अनाज और अन्य पदार्थ। देखिए अनाज और अन्य पदार्थ के अंदर अनाजों में सभी अनाज शामिल होते हैं, ठीक है, जैसे आपके चावल है, ठीक है, गेहूं, मक्का, जौ, ये सब अनाज सब जानते हैं कौन कौन से होते हैं, बाजरा, रागी, ये सब अनाज होते हैं। और इनसे हमें मिलता क्या है? इनसे हमें मिलता है कार्बोहाइड्रेट मिलता है, प्रोटीन मिलता है, और आपके जो इनविजिबल फैट होता है वो मिलता है, vitamin B one, B two, folic acid, roughage, ठीक है, और आयरन, ये सब चीज़ें आपको अनाज और अन्य पदार्थ से मिलती हैं। उसके अलावा इसके अंदर आ जाता है दो सेकंड में सभी प्रकार की दालें। अब सभी प्रकार की दालों के अंदर मुझे आपको पर्टिकुलर नाम बताने की I think ज़रूरत नहीं है। सभी प्रकार की दालों में सभी दालें आ जाती है, मस-, मैसूर, चना, मूंग, अरहर, ठीक है, राजमा, मटर, सोयाबीन, सब सब दालें, फलियां, ये सब। और इसमें क्या होता है, दालों में क्या होता है, दालों में होता है प्रोटीन, कार्बोज भी होता है, इनविजिबल फैट होता है, vitamin B one, B two, folic acid, calcium होता है, आयरन होता है, ठीक है। ये आता है सभी प्रकार की दालों में इन्होंने डिवाइड किया, यानी कि सेकंड जो इन्होंने ग्रुप है वो सभी प्रकार की दालें, ये आप ध्यान रखिएगा। थर्ड में इसमें दूध व दूध से बने पदार्थ की बात हो रही है। अब दूध व दूध से बने पदार्थ की बात हो रही है तो जो दूध है और दूध से बनने वाला, चाहे वो छाछ है, चाहे वो पनीर है, चाहे वो खोया है, चाहे वो बर्फ़ी है, चाहे वो दही है, सब आ जाता है। और दूध से हमें क्या मिलता है? दूध से हमें विटामिन मिलता है, प्रोटीन मिलता है, वसा है, कैल्शियम है, vitamin B twelve, vitamin A, ये सब चीज़ें मिलती हैं। और जो इन्होंने थर्ड ग्रुप बताया है दूध व दूध से बने पदार्थ, इसी के अंदर इन्होंने मांस समूह की बात की है, ठीक है, अलग से नहीं की, इसी में मांस समूह की बात की है, जिससे मांस समूह के अंदर क्या आएगा, आपके लीवर है, ठीक है, ये आ जाता है, मांस, मछली, बकरी का मांस, अंडा, उसके अलावा मुर्गी का मांस, ये सब चीज़ें आ जाती हैं मांस समूह में। और मांस से हमें क्या मिलता है, आपके प्रोटीन, वसा, विटामिन बी टू, खनिज लवण, ये सब चीज़ें, ठीक है। नेक्स्ट आता है फल व सब्जियां। फल व सब्जियों में अभी बात करें तो इसमें इन्होंने फल व सब्जियों में फल बताया है। सब्जियों में आप देखिए हरी पत्तेदार सब्जियां होती हैं, उसके अलावा अन्य सब्जियां होती हैं जिसे जड़ वाली सब्जियां बोल सकते हैं, ठीक है। हरी पत्तेदार सब्जियों में फल में बात करें तो सभी फलों की मैं बात कर रही हूँ, ठीक है। और आपके सब्जियों की बात करें तो हरी पत्तेदार सब्जियां जैसे पालक, मेथी, चौलाई, है ना, चने का साग, ये सब चीज़ें आती हैं, सरसों का साग, पुदीना, हरा धनिया, लीफी वेजिटेबल्स, ठीक है, जिसमें लोहा भी होता है, कैल्शियम भी होता है, रफेज होता है, folic acid, vitamin B two, ठीक है। और आपके वसा और, और अन्य सब्जियों की अगर बात करूं मैं तो अन्य सब्जियों के अंदर आपके आता है आलू है, प्याज है, बैंगन है। I don't think कि मुझे ये सब बताने की जरूरत है, आप सब समझदार हैं। सब्जियों में हरी पत्ते वाली सब्जियां, जड़ वाली सब्जियां, ठीक है। और हरी पत्तेदार सब्जियों में क्या पाया जाता है और जड़ वाली सब्जियों में carotene, folic acid, calcium, cellulose, vitamin C आदि सब, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं वसा व शक्कर। वसा व शक्कर की बात हो रही है तो वसा में क्या आ जाता है, घी, तेल, मक्खन और तेल युक्त बीज वाले सभी चीज़ें। और शक्कर में क्या आ जाता है, शक्कर में आपके शक्कर, गुड़, गन्ने का रस आदि। तो शक्कर से क्या मिलता है, कार्बोज मिलता है। और वसा में वसीय अम्ल होते हैं आवश्यक, जो एसेंशियल जो फैटी एसिड होते हैं, ठीक है, और आपके जो मिनरल्स, ठीक है, ये मिलते हैं, वसा होती है। तो ये चीज़ें, ये अब फाइव foodgroups बताए हैं आईसीएमआर ने, ठीक है, ये आप ध्यान रखिएगा। उसके अलावा देखिए थर्ड आपके आ जाता है भोज्य गाइड के अनुसार पांच आधारभूत भोज्य समूह। देखिए ये जो groups में शामिल किया गया है, foodgroups को जो क्लासिफाइड किया गया, हर एक ने अपने तरीके से अलग अलग, सो उन्होंने किस चीज़ को ध्यान में रखते हुए किया गया, पोषक तत्वों की उपयोगिता के आधार पर उनको भोज्य समूह में शामिल किया गया, ठीक है, उन्होंने इसको क्लासिफाइड किया। सो इसके अंदर अगर बात करें हम।
तो फर्स्ट आ जाता है इसके अंदर आपके प्रोटीन युक्त भोज्य पदार्थ, ठीक है। प्रोटीन युक्त भोज्य पदार्थ में दालें, दूध व दूध से बने पदार्थ, क्योंकि प्रोटीन युक्त भोज्य पदार्थ में हमें इसमें ये ध्यान रखना है कि हमें प्रोटीन किन चीज़ों से मिलता है, दालों से मिलता है, ठीक है। उसके अलावा आपको जो इसके अंदर आपके मिलता है दूध व दूध से बने पदार्थ आ जाते हैं, ठीक है। दालों के अंदर प्रोटीन होता है, ठीक है। उसके अलावा इसके अंदर इनविजिबल फैट होता है, विटामिन होता है, खनिज लवण होता है, ठीक है। और आपके दूध व दूध से बने पदार्थ में वही आयरन, फैट होता है, प्रोटीन होता है, विटामिन होता है। तो प्रोटीन युक्त भोज्य पदार्थ की जहाँ बात आ जाए तो वहाँ आपको समझ जाना है कि दालों की बात हो रही है, दूध से, दूध व दूध से बने पदार्थ की बात हो रही है, ठीक है। उसके अलावा बात आ रही है आपके रक्षात्मक फल एवं सब्जियां, ठीक है। रक्षात्मक फल एवं सब्जियों में हरी पत्तेदार सब्जियां, पीली सब्जियां आ रही हैं, ठीक है। रक्षात्मक मीन्स की जो फल और सब्जियां होती हैं ये इनको रक्षात्मक इसलिए माना जाता है क्योंकि इनमें विटामिन पाए जाते हैं हर, और विटामिन जो होते हैं वो जो है वो रक्षा करते हैं, रक्ष आपके शरीर की रक्षा करते हैं, ठीक है, बीमारियों से बचाते हैं, सो उसके बाद संक्रमण से बचाते हैं, ठीक है। हरी पत्तेदार सब्जियां, पीली सब्जियां, विटामिन सी युक्त फल हो गए और सब्जियां हो गई, ठीक है। और हरी पत्तेदार सब्जियों में बता चुकी हूँ मैं आपको, विटामिन सी युक्त भोज्य पदार्थ जो होते हैं, विटामिन सी युक्त जो फल होती हैं, सब्जियां होती हैं, वही जो खट्टे फल होते हैं, जैसे आंवला है, अमरूद, बेर, फलों में और जो सब्जियों में पत्ता गोभी आ जाती है, ठीक है। ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। और जो इसमें पाए जाते हैं विटामिन सी पाया जाता है, विटामिन ए पाया जाता है, विटामिन बी पाया जाता है और आपके मिनरल्स पाए जाते हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके अलावा जो एक रक्षात्मक फल व सब्जियां और दूसरा द्वितीय रक्षात्मक समूह की अगर बात करें तो द्वितीयक रक्षात्मक समूह के अंदर अन्य फल एवं सब्जियां आ जाते हैं। अन्य फल एवं सब्जियां मीन्स कि जैसे ये बात कर रहा है आपके आलू की, प्याज की, भिंडी है, टिंडा है, मटर है, है ना, लौकी है और चुकंदर है। फलों की बात करें अन्य फलों में चुकंदर है, सो ये सब चीज़ें, केला है, सेब है, तरबूज, ये सब चीज़ें, ठीक है। वहाँ हमने विटामिन सी युक्त फलों की बात की थी, ठीक है। यहाँ पर अन्य फल और सब्जियों की बात हो रही है, सो उसको किस में रखा गया इन्होंने, द्वितीयक रक्षात्मक समूह में रखा गया, ठीक है। और आपके फिर इसमें आ जाता है थर्ड के अंदर, आपके फोर्थ में आ जाता है अनाज एवं मिलेट समूह, ठीक है। अनाज एवं मिलेट समूह में चावल, गेहूं, बाजरा, मक्का, जौ की बात हो रही है, ठीक है। और आपको पता ही है कि अनाज में क्या मिलता है, कार्बोहाइड्रेट मिलता है, इनविजिबल फैट होता है, विटामिन बी ट्वेल्व होता है, ठीक है। सो ये सब चीज़ें आपके इसके अंदर आ जाती है। नेक्स्ट आता है वसा, तेल, ठीक है। वसा के अंदर तेल, घी, कार्बोज के अंदर गुड़, शक्कर। सो इनको अलग अलग ना करके दोनों ही एनर्जी गिविंग फूड हैं, सो इनको एक साथ ही कर दिया गया है। ये फाइव नंबर पॉइंट है, ठीक है, ये सिक्स नहीं है, फाइव नंबर पॉइंट है। तो आपके दोनों ही एनर्जी गिविंग फूड है, तो एनर्जी गिविंग फूड होने की वजह से, एनर्जी गिविंग पोषक तत्व होने की वजह से वसा और कार्बोज को एक में ही कर दिया गया। सो वसा और कार्बोज तो आपके शक्कर गुड़ में कार्बोज मिलता है शक्कर गुड़ से, और आपके वसा मिलता है तेल, घी, मक्खन और तेल युक्त जो बीज होते हैं, मूंगफली, सोयाबीन आदि। ठीक है, इनमें फैटी एसिड भी होते हैं और ये विटामिन का जो एब्जॉर्प्शन भी करता है। ठीक है, सो ये सब चीज़ें आ जाती हैं इसके अंदर। सो आज हमने ये पढ़ा है food groups. So students, I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। food groups इजी टॉपिक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको सिर्फ इसमें ध्यान रखना है कि किसने पाँच दिया, किसने ग्यारह groups में आपको क्लासीफाइड किया, ठीक है, food groups को। तो ये आपको चीज़ ध्यान रखनी है। So thank you so much for watching my video. अगर वीडियो अच्छा लगा हो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। इजी टॉपिक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इजीली याद होने वाला टॉपिक है, ठीक है। सो, मेरे साथ बने रहिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए, पढ़ते रहिए, keep supporting, keep learning. God bless you all, bye.